दोस्तों welcome to my channel मैं हूँ राखी और ये है मेरे husband Pradeep Singh Rawat।
Hello everyone.
और हम लोग आ गए हैं अपने होम टाउन उत्तराखंड। और जैसे ग्रेटर नोएडा में मौसम जो है बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली चेंज हो रहा था, वहाँ अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि हमारे होम टाउन में उत्तराखंड के खाल में मौसम कैसा हो रहा है। तो चलिए आपको दिखाती हूँ मैं यहाँ से बाहर का व्यू।
ये है हमारे वेस्ट साइड का व्यू। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि सनसेट होने वाला है, बट ये सारा जंगल का एरिया है। और यहाँ से, जहाँ से आपको ये छोटा सा एक you know चौकी सी दिखाई दे रही है, यहीं से हमारा रेजिडेंस शुरू होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एक बूबू है, हमारी सबसे फेमस बूबू, वो काम कर रही है खेत में। इन ये अराउंड पचहत्तर से अस्सी साल के बीच की हैं। अभी कुछ टाइम पहले इनकी तबीयत ख़राब हुई थी, लेकिन अभी ये फिट हैं और फिर से खेत में काम करने आ गई हैं। तो ये है पहाड़ी लोगों का जज्बा। और यहाँ से शुरू होते हैं शॉप्स एंड ऑल। तो ये सारा एरिया जहाँ पे जितना भी आपको दिख रहा है आगे चार छः मकान जो भी दिख रहे हैं सारे शॉप्स हैं। और वो लास्ट में अगर आपको पीला अगर आप देख सकते हैं जहाँ मैं जूम कर रहा हूँ, ये हॉस्पिटल है यहाँ पे। यहाँ पे आपको बेसिक फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी। और ये सारा अदरवाइज़ जहाँ तक आपके पीछे जहाँ जहाँ भी आपको घर नहीं दिखाई दे रहा, सारा जंगल वाला एरिया है। और वो नीचे आपको दिखाई देंगे सारे गांव। तो मैं थोड़ा सा एक बार जूम करूँगा अपने स्कूल वाले एरिया पे। ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये हमारा स्कूल हुआ करता था, प्राइमरी स्कूल। यहाँ तक हमने प्राइमरी की, की ना पाँचवीं तक की पढ़ाई करी है। अभी यहाँ पे बच्चे नहीं हैं तो अभी ये स्कूल में you know कोई आता नहीं है, स्कूल बंद हो गया है ऑलमोस्ट। और अभी आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे लोग खेती वगैरह कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपने you know सब्जियाँ वगैरह उगाते हैं और थोड़ा बहुत यहाँ पे अपना खेती वगैरह के लिए सामान उगा लेते हैं यहाँ पे। और अगर आप आगे का व्यू देखेंगे ना, यहाँ पे ये सारा एरिया ऐसा है कि इसको अनएक्सप्लोर्ड एरिया है। लोग यहाँ पे अभी इन्होंने लोगों ने इसको एक्सप्लोर नहीं किया हुआ है ज़्यादा। बट यहाँ से अगर आप सीधे अगर आपको दिख रहा है तो ये पूरब है। और यहाँ से जब सुबह सनराइज़ होता है तो एक बहुत ही अच्छा व्यू बनता है। और आई मैं थोड़ा सा और जूम करूँगा। ये जो एरिया आपको दिख रहा है यहाँ से बिल्कुल इन द मॉर्निंग में आपको हिमालय की जो रेंजेज हैं, स्नो कवर्ड रेंजेज आपको दिखेंगी यहाँ से। और एक बहुत ही you know mind blowing view बनता है यहाँ से। तो ये जो ब्यूटी है यहाँ की अभी बहुत ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड है। लोग शिमला, मनाली और नॉर्थ ईस्ट वगैरह बहुत घूमते हैं। तो आई से कि you know वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेटेड हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे वो मिलेगा और शांति नहीं मिलती। बट यहाँ पे ऑटोमेटिकली जैसे ही मैं you know Delhi से घर का मैं प्लान भी बनाता हूँ तो यहाँ पे आके अजीब सी शांति मिल जाती है, सुकून मिलता है यहाँ पे आके। इतनी सुंदर हवा चलती है, इतना अच्छा व्यू बनता है सुबह सुबह, तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर व्यू बन जाता है जिससे कि मन को बहुत शांति मिलती है। आप योगा वगैरह करो तो ऐसा लगता है कि हाँ भाई ज़िंदगी के मज़े तो यहीं लिए जा रहे हैं। और तो मैं अभी हम आपको थोड़ा सा ये भी दिखाएँगे कि you know हमारे जैसे पुराने टाइप के जो घर होते थे, अभी एक दो सैंपल आपको दिख रहे हैं, जो ये आपको ये सामने वाला घर दिख रहा है, ये पुराने टाइप का घर है और उसके ऊपर जो घर दिख रहा है ये नए टाइप का घर है, यानी नए टाइप का मीन्स ये ईंटों से बना हुआ है और नीचे वाला मिट्टी के पत्थर और मिट्टी से बना हुआ है। तो हमारे भी यहाँ पे दो घर हैं, एक मिट्टी से बना हुआ घर है और एक ईंटों से बना हुआ घर है। तो दिखाता हूँ मैं आपको कि वो घर कैसे दिखते हैं अभी। यहाँ पे जनरली आपको दिख जाएगा कि हर घर में एक डॉग ज़रूर रहता है, क्योंकि यहाँ पे जंगली जानवरों का खतरा काफ़ी बना रहता है। तो ऑलमोस्ट हर घर में एक डॉग मिल जाएगा। हमारे घर में भी डॉग, जैसे हमारा आप देख सकते हो पुराना घर है हमारा, ये पूरा मिट्टी से बना हुआ है। और हाँ हाँ तभी जैसे देख सकते हो अभी हमारा पहला वाला जो डॉग था वो अराउंड पंद्रह सोलह साल की एज का था और वो एक्सपायर हो गया कुछ टाइम पहले, उसकी एज शायद कंप्लीट हो गई थी। बट ये हमारा न्यू डॉग है और ये भूटिया ब्रीड है हमारी। तो यहाँ पे जनरली लोग भूटिया ही प्रीफर करते हैं क्योंकि Bhutia dogs you know protection के लिए और, और सेफ्टी के मामले में you know जंगली जानवरों से सेफ्टी के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। तो इसलिए ऑलमोस्ट हर घर में आपको एक भूटिया ज़रूर मिल जाएगा। तो ये है हमारा पुराना घर जो पूरा मिट्टी से बना हुआ है। अगर आप यहाँ पे देखोगे इसके ऊपर एक you know पत्थर रखे होते हैं हमारे यहाँ इसमें, ताकि जैसे बर्फ़ वर्फ़ पड़ती है या बारिश वारिश गिरती है तो वो नीचे स्लाइड होके वो हो जाए। अदरवाइज़ जनरली जो वैसे you know लेंटर वाले घर होते हैं उसमें स्टक हो जाती है स्नो, तो थोड़े you know दिक्कत आ जाती है, ठंड ज़्यादा बढ़ जाती है वैसे घरों में। इसलिए ये घर ऐसे शेप में दिए जाते हैं ताकि अगर you know snowfall वगैरह हो तो वो स्लाइड करके नीचे आ जाए। ये देखोगे आप, ये है अखरोट का पेड़, इस पर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का अखरोट आता है और ये जस्ट मेरे घर के सामने ही है। ये अगर आप देख सकते हो तो ये हमारा ही पेड़ है, उसमें बहुत अच्छे अखरोट आते हैं। और पीछे अगर आप थोड़ा सा एक बार और जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ, ये जैसे ये एक घास है, you know ये पूरा एरिया जहाँ जहाँ तक नज़र जा रही है ये सारा इसमें, यहाँ से थोड़ा सा दिखाता हूँ मैं इधर से, ये बैक साइड एरिया है हमारे घर का और यहाँ से ऊपर तक जितने भी आपको खेत दिखाई दे रहे हैं सारा हमारा ही एरिया है। और यहाँ पे you know घास वगैरह उगाई जाती है, तो वो घास वगैरह बाद में जब काटी जाती है तो उनको जनरली ऐसे पेड़ों पे बाँध दिया जाता है ताकि ये you know बारिश वगैरह में इनसे पानी स्लाइड हो जाए, क्योंकि यहाँ पे बरसात में ना अच्छी खासी बारिश होती है, यहाँ पे बहुत बारिश होती है, तीन चार महीने अच्छी खासी बारिश होती है, तो बारिश से स्लाइड हो जाए। और फिर बाद में विंटर्स में बहुत सर्दी होती है तो जानवरों को देने के लिए यहाँ से आसानी हो जाती है देने के लिए। तो ये है पुराना वाला घर। थोड़ा सा इसमें मैं आपको थोड़ा सा अंदर और लेके जाऊँगा कि किस तरह के बने होते हैं, स्पेशली किचन्स वगैरह कैसे बने होते हैं हमारे। तो चलते हैं। ये हमारा आँगन है, पुराने वाले घर का ही आँगन है। इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है हम लोगों ने। पहले के टाइम पे ये पत्थरों का बना होता था पूरा। तो जैसे you know फ़सलें वगैरह होती थी तो जैसे गेहूँ वगैरह या जौ वगैरह होता था तो काट के उसको you know आँगन में डाल दिया जाता था और उसके ऊपर फिर जो बैल होते थे, बैलों को घुमाया जाता था। तो जितने भी यहाँ पे परिवार हैं, थे यहाँ पे तो सबके बैल आते थे और you know days decide होते थे कि हाँ भाई इस दिन हम अपने फ़सल के ऊपर बैलों को घुमाएँगे। तो वो सब चीज़ें होती थी। तो अभी तो उत्तराखंड से एक्चुअली माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हो गया है तो सारे बुज़ुर्ग लोग रह गए हैं, इसलिए फ़सलें वसलें भी कम हो गई हैं तो इसलिए भी हमने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है। तो पत्थरों की जगह पर हमने इसमें सीमेंट वगैरह करके इसको अच्छा थोड़ा सा you know मैं बोलूँगा इसको थोड़ा सिटी लुक दे दिया है इसको। तो ये है वो। और इसमें थोड़ा सा एक चीज़ और दिखाऊँगा, जैसे ये आँगन होते हैं हमारे तो ये पहले हमारे आँगन में ना ये एक, जैसे आप ये देखोगे यहाँ पे एक ओखली है तो ये ओखली बनाई जाती थी। हर आँगन में, हर घर में आपको एक ओखली मिल जाएगी। तो ये ओखली वगैरह उस चीज़ के लिए यूज़ की जाती थी। जैसे कुछ आपको चावल वगैरह कूटने हो या चावल वगैरह पीसने हो तो उसके लिए हमारे यहाँ पे शादी वगैरह फ़ंक्शन में वो सब किया जाता था। धान वगैरह उगाए जाते थे तो धान को, धानों के ऊपर बैल वगैरह नहीं घुमाए जाते थे। धान वगैरह को सिर्फ़ इसी ओखली में कूटा जाता था और उसके बाद इसमें से निकाला जाता था, तभी उनको खाया जाता था, जो you know पहाड़ी जो धान होता था। और इसके लिए एक लकड़ी का यूज़ किया जाता है, स्पेशल तरह की लकड़ी का। ये अगर आप देख सकते हैं तो ये एक लकड़ी होती है जिसको सिर्फ़ धान कूटने के लिए या ओखली में कूटने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके नीचे एक you know लोहे का एक बुश टाइप में लगाया जाता है, जो थोड़ा सा कूटने में मदद करता था। तो एक ऐसी छोटी सी विंडो भी निकाल दी जाती थी कि हाँ थोड़ा सा वेंटिलेशन वगैरह बना रहे और ये हमारा you know घर के आँगन का इसको हम लोग जिंगला बोलते हैं या आप इसको बालकनी जो भी बोलते हैं शहरों में वो है। और ये है हमारा you know पानी वाला एरिया जहाँ से हमारा पानी आता है। तो जनरली जैसे शहरों में होता है कि भी पानी अंदर घरों के अंदर रहता है you know wash basin sink वगैरह लगे रहते हैं। यहाँ पे आपको कहीं ऐसा नहीं मिलेगा, सबके नल बाहर लगे होते हैं। रीज़न बीइंग कि शहरों में एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जगह कम है, इसलिए अंदर कर दिया जाता है एंड लोग अभी उसको फैंसी बोलने लग गए हैं। बट यहाँ पे क्या है कि देखो, इतना अच्छा स्पेस है, ये काफ़ी स्पेस हमने पूरा सिर्फ you know बर्तन धोने के लिए, कपड़े धोने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग इसको, और बर्तन सुखाने के लिए यहाँ पे ये रख दिया जाता है इनको। यहीं पे हमारा एक गुलाब का वो भी है, पेड़ भी है, इसमें भी गुलाब आने शुरू हो गए हैं। धीरे धीरे अगर आप देख सकते हो ये सब चीज़ें। तो नल हर जगह मैं क्या कर रहा था, नल हर जगह भारी मिलेंगे आपको। और अभी राखी आई है तो उसने कुछ अभी यहाँ पे मनी प्लांट वगैरह लाई है, मनी प्लांट भी यहाँ पे उसने you know दिखाने शुरू कर दिए हैं, यहाँ पे लगाने शुरू कर दिए हैं। ये हमारा एक छोटा सा खेत है जहाँ पे हम लोगों ने भी ये लहसुन लगाई हुई है।
और और भी खेत हैं ये देखो। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे थोड़े बहुत हम यहाँ पे अपनी फ़सलें वगैरह उगाती हैं, मम्मी वगैरह भी ये सब करती हैं। तो अभी फुल फ्लेज्ड खेती नहीं करते हम लोग, सिर्फ़ you know थोड़ी बहुत खेती करते हैं। तो अभी एक अभी मॉडर्न से चूल्हे आ गए हैं, बट मैं आपको पुराने टाइप का चूल्हा भी दिखाऊँगा। ये हमारा you know modern चूल्हा है। इसमें हम लोग लकड़ी ही यूज़ करते हैं, बट ये पोर्टेबल है, इसको हम ले जाके कहीं पे ले जा सकते हैं। इसमें हम लोग जनरली क्योंकि यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है तो पानी वगैरह गर्म करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। तो ये है, ये अभी हम दिखाते हैं अपने भोटिया डॉग को। इसका नाम है भोटू। जनरली यहाँ पे जैसे शहरों में नाम रहते हैं लोगों के डॉग के कि पिंटू, शिंटू, मिंटू तो वो नहीं रहते हैं यहाँ पे। ये सब चीज़ें यहाँ पे भोटू, कालू, यही नाम मिलेंगे आपको डॉग्स वगैरह के। तो ये अभी पाँच, चार पाँच महीने का हुआ है। इसकी साउंड आप देख सकते हो कितनी तेज़ है। अभी रो रहा था तो इसको अभी कुछ फ्रेश वगैरह होना होगा तो अपने आप ही जाएगा, फ्रेश वगैरह होके आएगा। तो मैं दिखाता हूँ आपको हमारा किचन। तो किचन देख रहे हैं यहाँ पे कितने बड़े किचन हैं हमारे। ये है हमारा किचन।
बोरी यूज़ होती है बताना हम लोग बोरी यूज़ करते हैं।
तो जनरली यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग कि you know बोरियाँ वगैरह यूज़ करते हैं। इसको हमने ना ज़्यादा मॉडिफाई किया नहीं है। हम लोग चाहते हैं कि इसमें हमारा पुराना वाला लुक बना रहे तो इसलिए हम इसको ज़्यादा मॉडिफाई नहीं करते हैं। तो ये है हमारे किचन जैसे हम अभी बात कर रहे थे। यहाँ देखो राखी ये भी चाय बना रही है।
पापा की चाय का टाइम हो गया है, चार बज गए हैं। तो हम लोग फ्राई पैन, हालाँकि फ्राई पैन भी है हम लोगों के पास, लेकिन हम उसमें चाय ना बनाकर कितली में चाय बनाना प्रेफर करते हैं, क्योंकि जो पापा हैं हमारे, उनको कितली की ही चाय पसंद आती है, उनको अलग ही स्वाद आता है कितली की चाय का। और है भी ये बात कि जो कितली की चाय होती है, उसका अलग ही टेस्ट आएगा आप अगर चाय पियेंगे फ्राई पैन के कंपैरिजन में। तो चलिए अब आगे भी जो इंट्रोडक्शन है हमारे किचन का, वो आपको हमारे हस्बैंड ही कराएँगे तो चलिए कराइए।
तो जैसे अभी पहली चीज़ें देखते हैं, ये है हमारा you know चूल्हा। तो देखो अभी इसमें क्या ब्यूटी क्या है कि इसमें ना ये तो लकड़ी का स्पेस हो गया यहाँ से, और ये स्पेस जो जहाँ आप लकड़ी वगैरह देख सकते हो तो ये पहले क्या होता था कि जैसे खाना बनता था तो दो चार आइटम बनते थे तो ये ऐसे रख दिए जाते थे इसके ऊपर ही। तो खाना जैसे अलग अलग नहीं रखना होता था या कहीं और नहीं रखते थे हाँ भाई जो भी किसी को ढूँढने की ज़रूरत होगी, कुछ भी खाने का आइटम अगर आपको चाहिए तो चूल्हे के ऊपर आप आ जाओ तो जो है वो वहीं मिलेगा आपको। और जनरली क्या होता था कि जो आप थोड़ा सा भी शायद दिख नहीं रहा है, अगर आप थोड़ा बहुत लकड़ियाँ दिख रही हैं आपको, ये ठीक चूल्हे के ऊपर हैं। रीज़न इसका ये है कि जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे you know बारिश वगैरह बहुत होती है या ठंड वगैरह होती है तो कई बार लकड़ियाँ भीग जाती हैं, इसलिए कुछ लकड़ियाँ इसके ऊपर स्टोर करके रख दी जाती हैं ताकि you know कभी बारिश वगैरह हो जाए, दो तीन दिन लगातार बारिश हो जाए या बर्फ़ पड़ जाए तो ये लकड़ियाँ गर्म रहे और you know भीगी हुई ना रहे और ये इनसे आग जल्दी लग जाए इन पे ना। तो ये इसका ये देसी चूल्हा है। अगर आप इसमें देख सकते हो तो ये चीज़ें और आप ये देखोगे इनको ना लीपा गया है, मिट्टी वाले घर है, इनको लीपा गया है, इसको गोबर से और एक लाल मिट्टी हमारे यहाँ मिलती है, उसका यूज़ किया जाता है, उससे इसको लीपा जाता है। और ऐसा करने का देखो मेन रीज़न क्या है कि ऐसे में जो घर बने होते हैं ना, इनमें ठंड बहुत कम लगती है। इसमें आप रहोगे तो इसमें आप हमें हमेशा आपको गर्मी का एहसास रहेगा और गर्मियों में भी ऐसा नहीं रहेगा कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। I mean जो लिविंग टेम्परेचर होता है ना twenty five twenty seven degree वो इसमें हमेशा आपको मेंटेन मिल जाएगा। तो बहुत जैसे you know ईंट वाले घर होते हैं या प्लस्तर वाले घर होते हैं, उसमें ठंड और you know जैसे बाहर का एटमॉस्फेयर होता है, उसी के हिसाब से रूम ठंडे गर्म हो जाते हैं बट मिट्टी के घरों की ये ब्यूटी है।
लीपना ही पड़ता है।
हाँ वो मैं बता दिया है। और ये है हमारा एक you know desi fridge you can say it तो इस देसी फ्रिज में क्या रहता है, जो भी हमारा फ्रिज दूध वगैरह हो गया, दही हो गया, घी हो गया, वो सब चीज़ें इसी में रखी जाती हैं हमारी। और ये मतलब मल्टीपर्पज़ है। इसमें हम जैसे you know शहरों में फ्रिज यूज़ करते हैं, ठीक इसी तरीके से यूज़ किया जाता है। हालाँकि इसमें ऐसा कूलिंग का कोई मैकेनिज़्म नहीं है, पर you know हालाँकि ज़रूरत भी नहीं है पहाड़ों में कूलिंग मैकेनिज्म की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे घर में कोई फ़ैन नहीं है, कोई फ्रिज नहीं है, कोई कूलर नहीं है, कोई एसी नहीं है, ज़रूरत ही नहीं है, यहाँ सब नेचुरल है। तो दिस is another beauty कि यहाँ पे you know उसके बाद भी सब चीज़ें मेंटेन हो रही हैं, लोग हेल्दी हैं यहाँ पे। और जैसे आप ये देख सकते हो, दो टोकरियाँ हैं हमारी। ये टोकरियाँ हैं, इसमें देखो आप, जैसे आपको आटा देखने को मिलेगा, इसमें भी मम्मी ने कुछ रखा होगा। तो ये बाँस के बने हुए हैं, जैसे राखी ने एक, राखी ने एक अपने वीडियो में बताया हुआ था कि हम बाँस की टोकरियाँ ही ज़्यादातर हमारे यहाँ स्टोरेज के लिए यूज़ की जाती हैं।
चूने का आटा।
ये लकड़ी से बने हुए स्टफ़ यूज़ किए जाते हैं, इनको ना लीप दिया जाता है, जब गोबर से मिट्टी से लीप दिया जाता है ना तो इसमें you know अनाज में जैसे कीड़े वगैरह लगते नहीं हैं और इनकी लाइफ भी बहुत रहती है और इसमें कीड़े वगैरह लगने का डर नहीं रहता। तो हम लोग जनरली यही यूज़ करते हैं। You know मिट्टी के, लकड़ी के बने हुए, जैसे बाँस के बने हुए हैं, टोकरियाँ हैं, इन्हीं को यूज़ करते हैं हम लोग अपने सामान वगैरह रखने के लिए। ये है हमारा सिलबट्टा। तो ये पत्थर यार, पता नहीं जब से मैं पैदा हुआ हूँ, तीस साल का हो गया हूँ मैं भी, बट ये पत्थर मैंने ऐसे कैसे देखा हुआ है और ये सिलबट्टा ऐसे ही है। तो ये सिलबट्टा है हमारा, इसमें जैसे मम्मी you know जो जब भी सब्ज़ी वगैरह बनती है तो सबसे पहले इसमें जो मिर्च वगैरह, मसाले वगैरह हैं, इसी में पीसे जाते हैं। जनरली शहर में क्या होता है कि हाँ भाई जैसे बाज़ार से मिला वैसे डाल दिया, लेकिन यहाँ हम खुद उगाते हैं, खुद उनको पहले पीसेंगे एक बार, फिर दोबारा जब सब्जी में डालेंगे, फिर दोबारा उनको पीस के एक उनका पूरा मसाले का एक you know mixer बना दिया जाता है, इसमें कूट के, इसमें पीस के, उसके बाद उसको यूज़ किया जाता है, फिर जो स्वाद आता है वो तो फिर you know उसका तो क्या ही कहना।
डैड
तो अभी थोड़ा सा you know लोग मॉडर्न भी हो गए हैं तो लोग चूल्हा वगैरह जलाने का जनरली ज़्यादा प्रेफर नहीं करते, इसलिए गैस भी आ गए हैं। और तो
लेकिन हम लोग शाम के टाइम इसमें चूल्हे बाहर जो चूल्हा है उसमें रोटी बनाते हैं शाम के टाइम और सुबह के
तो जो हम लोग हाँ जो भी मैंने आपको पोर्टेबल चूल्हा दिखाया था बाहर, वो उसमें हम रोटियाँ हम उसी में बनाते हैं, क्योंकि जो चूल्हे की रोटी होती है ना, लकड़ी के चूल्हे की रोटी, उसका स्वाद और गैस के चूल्हे की रोटी का स्वाद ना बहुत आपको बहुत फ़र्क मिलेगा। चूल्हे में बनी हुई रोटियाँ बहुत मीठी होती हैं और उसका स्वाद ही अलग होता है।
प्लस सिलाई के लिए वर्ष भी हो जाता है।
और उसमें फ़ायदा एक और है, क्योंकि यहाँ ठंड होती है तो जो हम, जब हम लकड़ी वगैरह जलाते हैं तो उससे you know जो कोयले बनते हैं वो हम ऊपर अपना जो नया वाला घर है, जो हमारा रेत सीमेंट वाला जो है ना मॉडर्न टाइप का घर है, उसमें ले जाते हैं तो फिर उससे थोड़ा सा उसमें गर्मी भी मिल जाती है हम लोगों को। तो उसका ब्यूटी भी ये है। बाकी मम्मी का थोड़ा सा स्टोरेज वगैरह है तो मम्मी थोड़ा सा you know थोड़े ओल्ड हो गई हैं, सिक्सटी के अराउंड है तो वो थोड़ा सा चीज़ें अपने ज़्यादातर ऐसा लगते हैं कि हाँ भाई एट आर्म्स लेंथ जो बोलते हैं ना कि एक हाथ की दूरी पे हो, उतनी ही रखी रहती हैं उनके पास में। और ये है हमारा यहाँ पे पानी स्टोर करने का जो बर्तन है, गागर जो बोलते हैं, तांबे का बना हुआ है।
गगुर।
तो हम लोग घर में ना प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ें बिल्कुल मतलब खाने के उसमें ना ही यूज़ यूज़ कम, बहुत कम करते हैं। तो ये तांबे के उसमें ही पानी पीते हैं हम सब लोग। इसको हम जैसे सुबह रख लेंगे और अगले दिन तक ये हम इसी में यूज़ करते रहेंगे, चाहे सब्ज़ी में यूज़ करना है, चाहे चाय के लिए हो गया या पीने के लिए हो गया। तो तांबे के पानी के पीने के बेनिफिट शायद मुझे बताने नहीं <clears throat> बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को पता होंगे। It's it's very very beneficial. और बाकी चलते हैं थोड़ा बाहर। ये हमारी मोटी मोटी लकड़ियाँ हैं, तो जिनको हम लोग ये जो हमारा पोर्टेबल चूल्हा है जिसमें हम पानी वगैरह गर्म करते हैं हाथ वगैरह धोने के लिए, उसके लिए यूज़ करते हैं हम लोग। और बाकी हमारा ये हमारा लकड़ियों का मेन स्टोरेज है, दिखाता हूँ आपको।
वहाँ भी हम लोग लकड़ियाँ स्टोर करते हैं।
ये हमारा लकड़ियों का मेन स्टोरेज है। तो साल वगैरह में हम हर साल यहाँ पे एक दो पेड़ जो सूख जाते हैं हमारे पूरा एरिया जो आप देख रहे हैं ऊपर तक जितने भी आपको नज़र जा रही है, सारे एरिया में हमारा ही है। तो इसमें कुछ ना कुछ पेड़ सूख जाते हैं, वो पेड़ हम बाद में you know काट के और इसमें से हम लोग अपने यूज़ के लिए लकड़ियाँ निकाल लेते हैं। इसमें आप थोड़ा सा देखोगे तो यहाँ पे मम्मी ने अपने लिए लहसुन वगैरह वो सब कर रखा है, थोड़ा सा धनिया वगैरह सब बो रखा है। तो ये था एक हमारे यहाँ का टूर। मैं आपको डेफिनेटली बोलूँगा कि आप आइए यहाँ पे, आप जो रियल ब्यूटी है पहाड़ों की उसको आप you know enjoy करिए। Manali Shimla is a good place to go, but वहाँ पे क्या हो गया ना, अभी बहुत ज़्यादा क्राउड हो गया है, वो जो शांति है, जो कंपोजर है, वो आपको मिलेगा ही नहीं वहाँ पे। आप यहाँ पे आइए, बहुत ही ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड एरिया है, यहाँ पे आप आइए। अभी यहाँ पे बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज हो गई हैं जहाँ पे you know home stay वगैरह हो गए हैं और ऐसे रिजॉर्ट वगैरह बन गए जहाँ पे आप रह सकते हैं। और जियो का टावर लग गया ठीक हमारे घर से थोड़ी सी दूरी पे, अगर आप देख पा रहे होंगे तो कुछ दूरी पे यहाँ पे एक जियो का टावर भी लग गया है। और जियो का टावर लग गया ताकि अब यहाँ पे you know network वगैरह का प्रॉब्लम नहीं है। मैं अभी कुछ टाइम पहले, तीन चार महीने पहले मैं यहाँ पे वर्क फ्रॉम होम करके गया, तीन चार महीने तक मुझे कभी कोई इशू नहीं आया नेटवर्क के मामले में। बाकी जो भी वेब सीरीज़ वगैरह आई मैंने उसी में देखी तो नेट का भी कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी ये बहुत ही you know क्या बोलते हैं उसको अच्छा एक डेस्टिनेशन बन गया है और अगर मतलब आपको बहुत ज़्यादा क्राउड वगैरह पसंद है तो then it's not for you. और अगर आपको थोड़ा सा ऐसा है कि हाँ थोड़ा सा सर्विसेज के साथ में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं बट हाँ जो मेंटल पीस है कंपोजर है, शांति है, अगर आपको वो चाहिए तो this is a one of the must place to visit. और अनदर थिंग अनदर यहाँ पे जो एक you know बहुत अच्छी चीज़ है, यहाँ से आपको तीन, चार चार किलोमीटर का ट्रैक चढ़ के माता गुजड़ूगढ़ी का मंदिर है यहाँ पे। और वो मंदिर you know पांडवों में के द्वारा बनाया गया है। और वहीं पे मतलब वो मंदिर हमारे यहाँ का पूरा you know वहाँ पे जो भी जाता है देवी उनकी सारी मन्नतें पूरी करती हैं। और <clears throat> वही मंदिर से थोड़ा सा you know 500 metre नीचे कुएँ बनाए गए हैं। पूरा अंदर पत्थरों को काट काट के कुएँ बनाए गए थे उस टाइम पे। तो वो कुएँ भी ना एक you know you know most attraction है यहाँ का देखने के लिए। और साइड में जब रास्ते में जाएँगे तो आपको जब you know आज़ादी की लड़ाई चल रही थी तो उस टाइम पे यहाँ पे ना खाइया वगैरह बनाई गई थी। तो अभी तो हालाँकि काफ़ी ज़्यादा फिल हो गई हैं वो, बट वो खाइयाँ बताते थे कि जैसे हमारे पूर्वज हमें बताते हैं, हमारे दादा वगैरह लोग हमें बताते हैं कि वो खाइयाँ वगैरह थी वहाँ पे तो जब भी लड़ाई होती थी तो वहाँ से वो जो भी जवान वगैरह होते थे या जो भी गोरखा वगैरह भी आते थे यहाँ पे लड़ने तो वो वहाँ से खाई से कूद के निकल जाते थे और थोड़ा सा जो भी दुश्मन होते थे उनको चकमा दे देते थे वहाँ से। तो बहुत सारे अट्रैक्शंस हैं यहाँ पे जो अभी एक्सप्लोर होने बाकी हैं, जो अभी दुनिया को पता चलने बाकी हैं। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, हालाँकि थोड़ा सा लंबा हो गया है तो बट मतलब डिज़र्व करता है ये वीडियो लंबा होना। और I think twenty minute is I I I say still short बहुत कम टाइम फ्रेम में मैंने इसको एक बहुत ही you know overview दिया है। तो बट अगर आप कभी आएँगे ना तो कम से कम अगर आप यहाँ से ना जाने का मन नहीं करेगा फिर आप आपका। बाकी बिल्कुल ये जो किनगोड़ी खाल है, बिल्कुल रोड पे टच है। आपको बिल्कुल रोड से कहीं जाना नहीं है, कुछ नहीं करना, बिल्कुल रोड पे है। और आप आइए यहाँ पे, आप इंजॉय करिए, आपका जब भी मन करे आप आइए यहाँ पे। लगभग सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, चाहे वो आपका खाने से हो या पीने से हो या कुछ भी और भी हो, सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं यहाँ पे। तो आइए, ये बाज़ार है हमारा। और जब हम छोटे थे तो जहाँ पे आपको गाड़ी खड़ी दिख रही है, यहाँ पे हम क्रिकेट खेलते थे। और सिर्फ हमारा ये रहता था कि हमें लॉन्ग शॉट लेने हैं, अगर नीचे चली गई तो बॉल नीचे चली जाए तो जिसके खेत में जाती थी बॉल, वो फिर डांटते थे, हमारी बॉल रख लेते थे, तो वो नहीं कर पाते थे हम लोग। तो हमें सिर्फ स्ट्रेट खेलने की ज़्यादा आदत थी उस टाइम पे, क्योंकि साइड में घर होते थे, किसी की दुकान होती थी, टूट ना जाए, कुछ ना हो जाए। तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पे। तो ये देखिए ब्यूटी यहाँ की, बहुत ही अच्छा मनोरम दृश्य है, शांति है, कोई शोर नहीं, कोई शराबा नहीं।
ये हैं हमारी माता जी कहीं से घूम के आ रही हैं। तो चलिए दोस्तों, ठीक है, हो सक, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर करो और आइए आप घूमने यहाँ पे और एक्सप्लोर करिए यहाँ की ब्यूटी को। So thank you so much.